नमस्काल दोस्तों दे नौलेज में आपका स्वागत है मैं हुई तेजगिरी को साई और आज हम बात करेंगे हमारे देश भारत का जियोग्राफिकली जन्म कैसे हुआ आज से करीब 20 करोड साल भेले हमारी दर्ती पर आज के दिखने वाले डिवाइडेट कॉंटिनेंट्स नहीं थे उस वक्त सिर्फ एक सूपर कॉंटिनेंट या महाखंड हुआ करता था जिसे नाम दिया गया बेंजिया और इसके चारो और सिर्फ एक महासागर था जिसका नाम था पैठालासा और आज के सारे खंड इसी महाखंड बेंजिया में से विखंडित होके बने हैं ये थियरी देने वाले वैक्यानिक आलफेट वेगनर थे और उनका ये भी मानना था कि उसी वक्त उस महाखंड पे रेंगने वाले जीवों का विकास हुआ दोस्तो पृत्वी के घर्ब में लगातार प्लेट्स खिसकती रहती है जिसके चलते धर्थी पर निरतर बडलाव होते रहते हैं लेकिन ये बडलाव लाखो या करोडों सालों बात दिखाई देते हैं और इन ही बडलाव के चलते आज के ये दिखने वाले कॉंटिनेंट्स का गौंडवाला लेंड कहा जाता है और इन दोनों के डिवाइड होने के बाद जो बीच में महासागर का पानी बरा और एक खाड़ी का निर्मान हुआ उसे वैक्यनिकों ने टेथिस सागर नाम दिया पेंजिया में से अलग हुए उत्तरी महाद्यूप लारिंसिया में से लेकिन भारत का भूमिपाग उस वक्त वास्ताव में गौंडवाना लेंड महाद्यूप का हिस्सा था और आज का आफ्रीका और भारत एक ही प्लेट पे टिके थे दीरे अंद्रूनी प्लेट्स के सरकने से ये प्लेट्स भी अलग होती गई और भारत की जियोग्राफिकल आफ्रीका से अलग होकर दीरे दीरे एसिया की और बढ़ने लगी वो आज के लड़ाक हिस्से की और लगतार बढ़ती रही और एक समय इस प्लेट का एसिया के लड़ाक वाले हिस्से पे टकराव हुआ दोस्तो बुगर में जब दो प्लेट्स का टकराव होता है तो भारी प्लेट नीचे की और सरग जाती है और हलकी प्लेट उपर उड़ जाती है उस वक्त भी ऐसा ही हुआ और आज के हिमाले का निर्मान हुआ ऐसा कोई कम समय में नहीं हुआ ऐसा होने में करोडों साल लग गए और आज की इस पाउगोलिक भूमी का निर्मान हुआ दोस्तो आज भारत सिर्फ एक ही टेक्टोनिक प्लेट बिटिका है और लगातार ये भारत की भारी प्लेट हिमाले की और दब रही है और हिमाले दिन बदिन उपर उठ रहा है इसके साथ ही यमाले के सारे परवतों की और माउंट एवरेस की हाइट भी साल दर साल बढ़ रही है दोस्तो इस थियरी को सिद्ध करने के लिए एलफर्ड ने ये भी कहा कि आज के दिखने वाले सारे कॉंटिनेंट एक दुसरे में फिट होते है और आज अगर किसी तरह इन सब को एक किया जाए तो फिर से पेंजिया सुपर कॉंटिनेंट का दिर्मार हो सकता है चले ये तो एक सैयोग भी हो सकता है लेकिन आलफर्ड ने अलग-अलग विस्तार में जाके उस माखंडों की जीव सुरुष्टिका और प्राचिन खड़कों के अवसेसों का अवलोगन किया तो ये मालूम हुआ कि विवित अवसेस अलग-अलग खंड में एक समान ही थे इसके साथ ही अलफर्ड ने अपनी सीरी को सिद्ध करने के लिए कई सारी उदाहरन दिये फ्रेंसिस प्लेट्स के टकराव से भूकम और ज्वाला मुखी का खतरा रहता है वैसे भारत में तो कोई खास सक्रिय ज्वाला मुखी नहीं है लेकिन हमारी इस एक प्लेट के सरकने से कभी-कभी भूकम के चटके मैसूस होते है हमारी अगली वीडियो में हम जानेंगे कि भूकम और ज्वाला मुखी का रहिजन क्या है और लावा या मैगमा कैसे बनता है तो आज के लिए इतना ही अगर आप नए है तो दर नॉलिज को जरू सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें हो सके उतना सेयर करें और अपना खायर रखें हैव गूड डे टेक केर